हेलो टू आल मैं हुआ वांतिक और आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है बॉलिवुड राउंड अप में आज राउंड अप की शुरुआत में सबसे पहले बार करेंगे बॉलिवुड के बिग बी यानि कि अमताब बच्चन के बारे में आज हम आपको बताएंगे कि कैसे अमताब बच्चन का शिर्ट भांदने वाला स्टाइल ट्रेंड हुआ अमताब बच्चन सोशल मीडिया पर सबसे सक्रियर रहने वाले अभुनेताओ में से एक हैं हाल ही में अमताब ने इंस्टाग्राम पर अपनी एक तस्वीर शेयर की है जो उनकी शूटिंग के दौरान की है इस फोटो में आमताब ने नीले रंग की शर्ट और वाइट पैंट पहनि हुई है शर्ट को उन होने आगे से बांदा हुआ है यह style उस वक्त खूब लोक प्रिय हुआ था उन्होंने इस shirt को भांधने के पीछे का किस्सा बताया है आमिताब की माने तो आमिताब set पर पहुँचे थे उन्होंने shirt पहनी तो वह काफी लंबी थी और जिसे उन्होंने यह style दे दिया और यह हिट हो गया आमिताब बच्चन का यह style आप सभी ने एक नाइट बार जरूर ट्राइ किया होगा लेकिन अगर नहीं किया है तो आप कर ले और अब बात कर लेते हैं सोनू सूथ की सोनू सूथ के साथ ट्विटर पर कुछ ऐसा हुआ है कि सोनू अपनी हसी रोक नहीं पाए सोनू सूथ कोरोना महमारी के बीच मजदूरों के सबसे बड़े मददगार साबत हुए है उन्होंने अब तक लाखों लोगों की किसी ना किसी रूप में मदद की है कभी किसी प्रवासी को घर पहुँचाया तो कभी किसी की जान बचानी के लिए रात भर जग कर ऑक्सीजन सिलिंडर की विवस्था की यही कारण है कि सोनू सूथ के ट्विटर अकाउंट से लेकर मुंबई में घर के बाहर तक फर्यादियों की लंबी लाइन लगी रहती है लेकिन इसी बीच कुछ मामले ऐसे भी आ जाते हैं जब सोनू सूथ भी अपनी हसी रोक नहीं पाते ऐसा ही कुछ मंगलवार की सुभा हुआ जब एक फैन ने सोनू सूथ से अपनी गर्फरेंड के लिए आईफोन की मांग रख दी सोनू सूथ और उनके फाउंडेशन को टैग करते हुए लड़के ने लिखा भाई मेरी गर्फरेंड आईफोन मांग रही है उसका कुछ हो सकता है इसके जवाब में सोनू सूथ ने लिखा उसका तो पता नहीं अगर आईफोन दिया तो तेरा कुछ नहीं रहेगा सो नुसूद ने इसके साथ हसने वाले इमोजी भी शेयर किये है बॉलिवुड में अगला नमबर है आट्रस जाकलीन फर्नांडस का जाकलीन अपने सोचल मीडिया पर खूब आक्टिव रहती है वो आए दिन फोटो और विडियो अपने फैंस के साथ शेयर करती रहती है हाल ही में जाकलीन ने अपनी एक सेल्फी प्यारी सी हसी के साथ पोस्ट की थी लेकिन ट्रोलर्ज ने इससे भी ट्रोल कर दिया लोगों ने जाकलीन की पुरानी तस्वीर का रेफरेंस दे कर कॉमेंट किया है जाकलीन फरनादस ने हाल ही में एक सेल्फी पोस्ट की है इसमें वह जालीदार ब्रालेट पहने दिख रही है इस पर लोगों को उनकी वह तस्वीर याद आ गई जिसमें उनका आउटफेट फटा हुआ था जाकलीन ने सेल्फी पोस्ट करके लिखा है एक तरफ जहां उनके फैन्स तस्वीर खुब पसंद कर रहे है तो वहीं कुछ लोग ऐसे भी है जो जाकलीन को लगातार ट्रोल कर रहे है कुछ लोगों ने उनके अंडरांस पर नेगटिव कमेंट किये है तो एक रीडर ने तो उनकी पुरानी तस्वीर याद दिलाते हुए उन्हें ट्रोल कर दिया अपने बड़ा पर शाहित कापूर और मीरा राजपूद By Town के सबसे चहीते कपल है हाल ही में मीरा ने अपने सोशल मीडिया पर शाहित का एक मेसिज शệर किया है आए जानते हैं क्या है वो मेसिज शाहित और मीरा की जोड़ी कभी भी अपने प्रशंसकों के लिए रिष्टे के लक्षयों को पूरा करने में विफल नहीं होती है इंस्टाग्राम पर शाहित को चड़ाने की बात आती है तो मीरा हमेशा सबसे आगे रहती है अपने कमेंट सेक्शन में अपने बच्चों के साथ पोस्ट करने से लेकर अपने प्रशंसकों को कुछ अधभुद पारिवारिक ज़ल किया देती है आज मीरा ने इंस्टाग्राम स्टोरीज पर एक पोस्ट शेयर किया है जो उन्हें शाहित से मिला था मीरा ने इसे पती से डीम्स कहते हुए एक रुमैंटिक ट्रैक पोस्ट किया जो किसी को भी उनकी लवर की याद दिलाएगा उन्होंने एक म्यूजिक प्लेयर के गाने पल-पल दिल के पास की एक जलक साजा की है शारुक खान की बेटी सुहाना खान का फैशन स्टाइल हर कोई फॉलो करता है हाल ही में सुहाना की एक तस्वीर वाइरल हो रही है शारुक खान की बेटी सुहाना खान अपने कूल फैशन स्टाइल के लिए पहचानी जाती है साथ ही वे पोस देने में किसी से पीछे नहीं है इसी बीच उनकी नई मिरूर सेलफी सोचिल मीडिया पर फैन्स गुआरा खुब पसंद की जा रही है इस सेलफी में सुहाना जिम में अपना अप्स और टून बॉडी फ्लॉंट करती दिख रही है 21 वर्षिय सुहाना जिन में अकेली नजर आ रही है और फोटो देखकर लग रहा है कि वे जिम कर रही थी और मौका मिलते ही अपनी सेलफी क्लिक कर उसे इंस्टाग्राम पर फैन्स के साथ शेयर कर दिया आज की बॉलिवुद राउंड अप में वस इतना ही बॉलिवुद के तमाम चटपटी खबरों के लिए बने रहे हिंदुस्तान के साथ